गुड मॉर्निंग डियर इस्टुडेंट आज का गेम है रुई लोपेज वेरियेशन तो आई देखते हैं रुई लोपेज वेरियेशन में बनने वाले पासे, फंदो और ट्रेक के कुछ एक्जाम बन गेम स्टार्ट वाइट खिलता है एफोर, बलेक एफाई वाइट नाइट एफ्री, नाइट को डेवलप करता है, इफाई पॉन में आटेक बनाता है नाइट से बलेक खिलता है सीशिक्स, नाइट को डेवलप करता है, सेंटर में प्रेशर करेट करता है, इफाई पॉन को सपोर्ट देता है नाइट से वाइट खिलता है बिशब बिप आई नाइट पर प्रेशर प्रेट करता है नाइट को कैप्चर भी कर सकता है अब यहाँ से बिशब बिशब खिलता है A6 कौन से बिशब पर अटेक ना आता है वाइट अब बिशब को बैग लेता है पीछे A4 स्कॉयर में बिशब खिलता है अब नाइट F6 अपना दूसरा नाइट पर डेवलक करता है वाइट कैसलिंग करता है किले बंदे करता है बलाइट खिलता है बिशब C5 ओपन डाइगनल में खिलाता है सेंटर के बिशब को बलाइट वाइट खिलता है अब नाइट कैक्चर बलाइट केप्चर नाइट केप्चर नाइट केप्चर नाइट केप्चर करता है वाइट खिलता है नाइट केप्चर नाइट अब यहाँ बलेक B7 पॉन से नाइट को केप्चर नी करता है बलेक खिलता है D7 पॉन केप्चर नाइट विशब को ओपन डाइगनल देने के लिए क्विन के फाइल ओपन करने के लिए बलेक D7 पॉन से नाइट को केप्चर करता है वाइट खिलता है क्विन F3 क्विन पर क्विन F3 खिलके नाइट पर अटेक बनाता है वाइट ओपन फाइल में लेके आता है गेम में लेके आता है वाइट अपने क्विन को यहां पर वाइट इस मूप को न खिलतके इस मूप को खिलता है तो इसके बाद बलेक चलेगा विसब क्यप्चर एप टू पॉन चेक इसके बाद रूप पर भी अटेक है नीचे से नाइट का सपोट है इसलिए इस मूप को नहीं खिल लाएए वाइट खिलता है क्वील F3 बलेक खिलते हैं क्वीन H4 नाइट को सपोट देते हैं बलेक क्वीन को भी गेम में लेके आता है यहां वाइट खिलता है नाइट C3 बलेक खिलता है अब बलेक नाइट से नाइट को कैप्चर नहीं करता है बलेक बिसब को भी यहां पे G4 स्क्वाइर में निकलाता है बिसब को ओपन डाइगनल है बलेक खिलता है नाइट कैप्चर नाइट इस पोजिचन में अब वाइट नाइट को कैप्चर नाइट नहीं करता है वाइट खिलता है यहां बिसब कैप्चर C6 पॉण बलेक पॉण से नाइट को कैप्चर करता है वाइट खिलता है क्वीन कैप्चर C6 पॉण चेक अब चेक बसने है चेक बसने के लिए बलेक खिलता है बिसब D7 इस पोजिशन के बाद ऐसा लग रहा है जैसे बलेक का गेम अब खतम हो गया है ठीक है जैसी बलेक ने बिसब D7 खिला तो लग रहा है कि अब रूख पर भी अटेक है उसके बाद चेक बसने है दूसरे रूख पर भी अटेक है क्वीन की ऐसा लग रहा है जैसे बलेक का गेम खतम हो गया है लेकिन इस मूब के बाद D7 मूब के बाद बिसब बलेक ने वाइट को अपने ट्रेप में हसा लिया है अब वाइट खिलता है यहाँ क्वीन कैप्चर रूख चेक चेक बसने के लिए की स्कॉर अब E7 किंग E7 वाइट खिलता है क्वीन कैप्चर रूख अब यहाँ से बलेक खिलता है नाइट E2 चेक चेक बसने के लिए 21 स्कॉर है किंग H1 बिसब कैप्चर एप्टू पॉन यहाँ से वाइट रूख से बिसब को कैप्चर करता है तो क्वीन कैप्चर रूख फिर क्वीन जीवन चेकमेट इसलिए स्कॉर को नहीं खिल ले वाइट बिसब को कैप्चर नहीं कर रहे चेकमेट बसने के लिए वाइट खिलता है S3 पॉन S3 यहाँ पर बलेक क्वीन से कप्चर करता है क्वीन कैप्चर पॉन चेक वाइट पॉन से कप्चर करता है एकी मुबह वाइट के पास पॉन कैप्चर क्वीन बलेक खिलता है बिसब C6 चेक चेक बसने के लिए एकी स्कॉर है किंग S2 बिसब बिसब यहाँ नहीं आसकता है किंग बिसब की चेक है किंग बिसब को कैप्चर नहीं कर सकता है नायट है सपोर्ट में यहाँ नहीं आसकता है यहाँ नहीं आसकता है बिसब की चेक है तो यह चेकमेट है यह है रुई लोपेज variation का फस्टर एक्जामबल अब देखते हैं रूई लोपेज variation का सेकिन एक्जामबल गेमी स्टार्ट white खिलते है e4 black e5 white knight को develop करते है knight f3 black knight c6 white bishop b5 knight part attack बनाता है यहां black खिलता है e6 on e6 bishop part attack बनाता है white खिलता है bishop e4 bishop को back लेता है black अबना दूसरा knight develop करते है knight f6 center में pressure create करते है knight से black के दोनों knight game में active है white खिलता है queen e2 queen को game में लेके आता है e4 pawn को भी support देता है queen से black खिलता है bishop c5 bishop को open diagonal में खिलाता है center के diagonal में white खिलता है c3 bishop के लिए square भी open करता है diagonal यहां से भी खिला सकते है bishop को यहां पर white को bishop capture knight करके ठीक है एक pawn win कर रहे है white लेकिन इस move को नहीं खिला है bishop capture knight black खिलता है d capture knight d pawn से capture करता है knight को white खिलता है knight capture e5 pawn black खिलता है queen d4 अब यहां से white खिलेगा knight d3 black queen से pawn को capture करता है तो white knight से bishop को capture करेगा इस move के बाद black को अपना एक मुहरा देना होगा बिसर को देना होगा ठीक है इसलिए black इस move को नहीं खिलेगा यहां white खिलता है c3 ठीक है इस move को नहीं खिलता है bishop से white को capture करता है white खिलता है c3 pawn c3 black खिलता है b5 b5 pawn से bishop पर attack बलाता है white bishop को b3 square में खिला सकता है c2 square में खिला सकता है white खिलाता है यहां c2 square में bishop को save करता है center के diagonal में खिलाता है bishop को d5 में black देता है यह move black के इतनी अच्छे move है नहीं white pawn से pawn को capture करता है pawn capture pawn black यहां pawn को queen से capture करता है अभी knight से capture करना था pawn को ठीक है इस knight से pawn को capture करना था knight capture pawn अभी यहां black करता है queen capture pawn white खिलता है d4 pawn पर भी attack बनाता है bishop पर भी attack बनाता है pawn से white यहां black खिलता है bishop को shift करता है bishop d6 अब e5 pawn पर तीन अटेक है pawn से भी attack है knight से भी attack है queen से भी attack है center के pawn पर white खिलता है अब bishop d3 खिलके queen पर attack बनाता है black के पास अब queen को save करने के लिए एक ही square है king queen e4 ठीक है यहां नहीं आ सकता है pawn है इस square में bishop की attack है ठीक है queen को save करने के लिए queen से queen अब आमने सामने है e square है queen save करने के लिए black के पास queen e4 white queen से queen capture करता है black knight से queen को capture करता है white खिलता है bishop d5 इस position में आप black को अपना एक मोहरा देना होगा एक knight ठीक है इस knight पर पर attack है e4 knight पर and c6 knight पर पर attack है तो यह position black की winning position है यह है आपका रुई लोपेज variation का second example अज़